Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं Winter Special dhaba style aloo ka paratha की recipe शेयर कर रही हूँ। देख सकते हैं आप कितना फूला फूला और मज़ेदार पराठा बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके लिए आटा तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे बड़े से बर्तन में लिया है दो कप आटा। इसमें अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। स्टफ़ पराठे के लिए आटा गूंदना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसलिए मेरे टिप्स को ध्यान रख के बनाइए तो आपका भी पराठा बहुत अच्छा बनेगा। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमने नरम आटा लगाना है। स्टफिंग जितनी भी हमारी करेंगे वो थोड़ी सी हार्ड होनी चाहिए और आटा जो है वो हल्का सा नरम होना चाहिए, इससे पराठा बहुत अच्छा बनेगा। देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा गूंद लिया है। अब हमने इसको पूरे सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से इस तरह से गूंद लेना है। जितना अच्छा आपका आटा तैयार होगा उतना ही अच्छा आपका पराठा बनेगा। अब आटा गूंदने के बाद में हम इसमें टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे और ये ऑयल को हमने आटे में इनकॉर्पोरेट करना है। इस तरह से फैट आटे में डालने से आटा बहुत ही मज़ेदार तैयार हो जाएगा। अब देखिए इस तरह से चारों तरफ से हमें टक करके इसे रेस्ट करने के लिए रख देना है। थोड़ा सा ऑयल अप्लाई करेंगे और इसे ढक के रख देंगे साइड में पंद्रह से बीस मिनट तक। तब तक हम स्टफिंग की तैयारी करेंगे। अब यहाँ पर मैंने आठ से दस तकरीबन एक किलो आलू लिए हैं, इन्हें अच्छे से बॉईल कर लिया है। इनको आप याद रखिए हार्ड बॉईल करना है, आपने पानी कम इस्तेमाल करना है, इससे स्टफिंग अच्छी बनेगी। अब देखिए अच्छे से मैंने इनको मैश करके मिक्स कर दिया है। अब इसमें ऐड करेंगे वन टेबल टू टेबल स्पून भर के ग्रीन चिली और जिंजर का पेस्ट, यानी अदरक और हरी मिर्ची को आप ग्राइंडर में पीस लें, वो ऐड करेंगे two tablespoon. One teaspoon chilli flakes add करेंगे, ये नहीं है तो Red chilli powder ही ऐड कर दें। वन टीस्पून इसमें हम Kasori Methi ऐड करेंगे। dhaba style आलू के पराठे में ये दाल डलता है तो इसलिए ज़रूर डालिए। टू टीस्पून Dhaniya powder और टू टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और वन टीस्पून अजवाइन। अजवाइन को क्रश करके डालें, इससे ये एक तो aloo paratha टेस्टी बनेगा और हज़म होने में आसानी होगी। टू टीस्पून भर के Red chilli powder और कटा हुआ हरा धनिया। कोतमीर या हरा धनिया को धोने के बाद में अच्छे से इसका पानी निचोड़ लें, नहीं तो स्टफिंग जो है पतली हो जाएगी और पराठा बनाने में मुश्किल होगी। तो इस इस बात का ध्यान रखिए। अब सारे मसालों को मैंने अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है। लास्ट में मैं इसमें नमक ऐड करूंगी। ध्यान रखिए नमक आपने उसी स्टेज पर ऐड करना है जब आपने पराठा बना के तैयार करना है, वरना आलू जो है वो अपना पानी रिलीज़ कर देगा और बहुत मुश्किल होगी पराठा बनाने में। टू टेबल स्पून भर के, वन टेबल स्पून भर के मैंने इसमें आटा डाला है जिससे हम रोटी बनाएंगे। इससे स्टफिंग थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी। और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट अमचूर इसमें हम ऐड करेंगे ताकि बहुत ही मज़ेदार और चटपटा aloo ka paratha तैयार हो। अगर आपके पास में ये नहीं है तो चाट मसाला डाल दीजिए। देखिए स्टफिंग काफ़ी अच्छे से रेडी हो गई है। और जो आटा हमने रखा था रेस्ट करने के लिए उसे थोड़ा सा हम गूंद लेंगे, बस पाँच मिनट के लिए। थोड़ा सा तेल लगाएंगे और बहुत ही सॉफ्ट और सिल्की आटा बना के तैयार कर लेंगे। इससे पराठे बहुत ही अच्छे बनेंगे। अब इसकी छोटी छोटी लोइयां तोड़ लेंगे।
और इस तरह से हमने पराठे को तैयार करना है। देखिए कि आटे की लोई छोटी होनी चाहिए और स्टफिंग बड़ी होनी चाहिए, इसी से पराठा अच्छा बनेगा। अब देखिए इसके किनारों को इस तरह से हमने पतला करते जाना है और इसको बीच में मोटा रखेंगे तो इससे जो है पराठा बनने में बहुत ही आसानी होगी। तो देखिए स्टफिंग हमने बड़े साइज़ की ली है, जितना आटा था उससे बड़े साइज़ की हमने स्टफिंग लेनी है और स्टफिंग रख के इस तरह से चारों तरफ से इसको मोड़ते हुए अच्छे से टक कर देंगे बीच में और इस तरह से पेड़े को सील कर देंगे। और सील करने के बाद में इस तरह से आगे की तरफ इसको किनारों को पतला कर देना है तो पराठा बनाने में बहुत ही आसानी होगी। इसी तरीके से आप चार पांच पराठे का पराठे के लिए लोई बना के पहले पेड़ा बना के तैयार करके रख लीजिए सेम, तो बहुत ही आसानी हो जाएगी। आटा और स्टफिंग एक एक साथ सेटल हो जाएंगे तो पराठा बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाएगा। अब देखिए इसको हम हल्के हाथ से बेलेंगे ताकि जो स्टफिंग है वो डिस्टर्ब ना हो। देखिए फिर से मैं किनारों को थोड़ा सा पतला कर रही हूँ। हल्के हाथ से इसलिए बेलना है कि क्योंकि जो स्टफिंग है वो डिस्टर्ब ना हो। और आप देख रहे हैं कि बाहर अंदर से जो है वो स्टफिंग झलक रही है, इसका मतलब ये है कि स्टफिंग ज़्यादा है और आटा कम है। अगर आटा कम होगा तो ही पराठा अच्छा लगेगा। देखिए स्टफिंग कितनी अच्छे से अंदर से नज़र आ रही है और बहुत ही अच्छा पराठा बना है, बिल्कुल टूटा नहीं है। अब जब मैंने रोटी बेलना स्टार्ट किया था तभी मैंने मीडियम फ्लेम पर तवे को गर्म कर लिया था। अब तवे पर हमने इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर ही सेकना है। 10 से 15 सेकंड के बाद हम इसको पलट लेंगे और हल्के से इसके फूल गोल्डन कलर के आ जाएं तब तक हमने इसको सेकना है। अगर आप स्टोव की फ्लेम हाई कर देंगे तो ये जल जाएगा, तो इसलिए बिल्कुल लो फ्लेम पर सेकें क्योंकि आटा बहुत पतले लेयर की है और स्टफिंग है अंदर। तो देखिए बहुत ही फूला फूला, देखिए कितना अच्छे से फूल रहा है ये, बहुत ही फूला फूला और मज़ेदार आलू का पराठा आप देख सकते हैं बनकर तैयार हुआ है। दूसरी तरफ भी हम इसको ऑयल लगा के फ्लिप कर देंगे। तो एक पराठा हमारा बनके बहुत ही मज़ेदार तैयार हो गया है। इसको निकाल लेंगे और इसी तरीके से सारे पराठे बना के तैयार कर लें। जो मैंने सारे टिप्स शेयर किए हैं उनको फॉलो करके बनाइए तो आपका भी पराठा इतना ही मज़ेदार बनेगा। देखिए दूसरा दूसरा पराठा भी बनकर तैयार है। गरम गरम पराठे पे घी लगाएंगे और इसको सर्व कर देंगे। आप चाहे तो इसको अचार या चटनी के साथ में सर्व कर सकते हैं, लेकिन इसमें इतने सारे मसाले हैं कि आपको सिर्फ घी की ज़रूरत पड़ेगी और ये पराठा बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो इसके साथ में कुछ और लगाने की, कुछ और आपको सर्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए घी लगा दिया है मैंने और इसको अब हम सर्व कर देंगे। तो बहुत ही मज़ेदार टेस्टी आलू का पराठा बनकर तैयार है। रेसिपी अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको आलू पराठे की रेसिपी अच्छी लगेगी, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.